दोस्तों आज मैं फिर लेकर के आया हूं आपके लिए multiply करने का एक स्मार्ट ट्रिक जिसका यूज आप सबसे ज़्यादा करेंगे। जी हाँ दोस्तों, ये ऐसा ट्रिक है जिसका यूज आप सबसे ज़्यादा करने वाले हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रिक है दोस्तों, इसे आपको ज़रूर सीखना चाहिए। दोस्तों मेरा नाम है सुमित और आप देख रहे हो Dear trick. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों अगर आप किसी भी तरह के क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं और उसमें आपको इस तरह का multiply करना हो तो आप कैसे करेंगे? हो सकता है दोस्तों कि इस तरह के multiply को करने के लिए आप इस ट्रिक का यूज करें, ठीक है। लेकिन दोस्तों मैं आज आपको ये ट्रिक नहीं बताने वाला हूँ, इससे भी आसान ट्रिक मैं आज आपको बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों मान लेते हैं कि आपको इस 24 में 25 से multiply करना है तो आप कैसे करेंगे? बहुत ही सिंपल है दोस्तों। यहाँ multiply टू, यहाँ डिवाइडेड बाई टू, सॉल्व करेंगे बारह गुने पचास बराबर छः सौ हो गया दोस्तों multiply. देखा आपने दोस्तों कितना आसान है। यहाँ तो दोस्तों हमने लिखा, लेकिन इसे आपको लिखना भी नहीं है, इसे आपको मन में कैलकुलेट कर लेना है। तो इस तरह से जब आप कैलकुलेट करेंगे तो आप इस तरह के मल्टीप्लिकेशन को एक से दो सेकंड में कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों अब दूसरे क्वेश्चन में हम इसका पूरे कंसेप्ट को समझते हैं। दोस्तों जब भी आपको इस तरह का multiply दिया हो जिसमें से एक संख्या के लास्ट में पाँच हो और जो दूसरा संख्या है वो जोड़ा संख्या हो, जोड़ा संख्या मतलब सम संख्या हो, सम संख्या मतलब ऐसा संख्या जिसे आप दो से आसानी से काट सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो पहला संख्या है उसके लास्ट में पाँच है और जो दूसरा संख्या है वो जोड़ा संख्या है, जोड़ा संख्या मतलब सम संख्या है, ठीक है। तो ये जो ट्रिक है इसी तरह के संख्याओं पे एप्लीकेबल होता है। तो आपको करना क्या है दोस्तों कि जिस संख्या के लास्ट में पाँच है उसमें आपको दो से multiply कर देना है और जो जोड़ा संख्या है उसमें आपको दो से डिवाइड कर देना है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों इस multiply करने से और इस डिवाइड करने से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे हमने क्या किया है, जितना से multiply किया है उतना से ही हमने यहाँ पे डिवाइड भी किया है। क्लियर है? तो यहाँ पे दोस्तों इससे क्वेश्चन में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब दोस्तों क्या करना है, इस 42 में 2 से डिवाइड कर देना है। कितना आ जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा 21 एंड multiply, और 35 में 2 से multiply कर देना है तो कितना आ जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा 70। और इसे आप सॉल्व कर देंगे। कैसे सॉल्व करेंगे दोस्तों, सात एकम सात, सात दूनी के चौदह और एक ये वाला जीरो यहाँ पे लगा देंगे। हो गया दोस्तों multiply. देखा आपने कितना ईजी है। एक और क्वेश्चन ले लेते हैं दोस्तों। 424 में 55 से multiply करना है तो क्या करेंगे दोस्तों, जिस संख्या के अंत में पाँच है उसमें दो से multiply करेंगे और जो सम संख्या है उसमें दो से डिवाइड करेंगे और इसे हम सॉल्व कर लेंगे। सॉल्व किस तरह से करना है, तो 424 में दो से डिवाइड करेंगे कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 212 एंड 55 में टू से multiply करेंगे कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 110, ठीक है। इसे जब आप सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। अब आप कहेंगे दोस्तों कि इसे multiply करने के लिए फिर से एक multiply, तो जी हाँ दोस्तों इसके लिए घबराना नहीं है, बहुत ही आसान तरीका है इसे multiply करने का। आइए देखते हैं। आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ लिखना है दो, यहाँ लिखना है दो, इन दोनों को ऐड करना है दो और एक तीन, और फिर इन दोनों को ऐड कर देना है दो और एक तीन, और यहाँ पे लिख देना है two three three two zero. हो गया दोस्तों आंसर।
ठीक है, अब आप सोच रहे होंगे कि ये मैंने कैसे किया। दोस्तों यहाँ पे भी हमने एक ट्रिक का यूज किया है। हम लोगों ने पिछले वीडियो में सीखा था कि अगर किसी संख्या में 11 से 111 से या फिर 1111 से गुना करना हो तो कैसे करते हैं। अगर आपने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो प्लीज़ उस वीडियो को आप पहले ज़रूर देखिए। वीडियो आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे उसी ट्रिक का यूज किया है। चलिए दोस्तों एक और देख लेते हैं। यहाँ पे है 125 ट्वेंटी इंटू फोर्टी एट। तो क्या करेंगे दोस्तों, जिस संख्या के अंत में पाँच है उसमें हम क्या करेंगे, दो से multiply कर देंगे। ठीक है, और जो सम संख्या है उसमें दो से डिवाइड कर देंगे। क्लियर है। चलिए अब दोस्तों multiply करने पे कितना हो जाएगा, 125 गुने दो, दो सौ पचास, यहाँ लिखेंगे हम 250। 48 में दो से डिवाइड करेंगे कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका 24। ठीक है, फिर से multiply, अरे भैया कितना multiply कराओगे, चलिए देख लेते हैं इसको भी किस तरह से multiply करेंगे। बहुत ही सिंपल है दोस्तों। यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे भी देखेंगे तो इस संख्या के लास्ट में पाँच है और ये जो संख्या है जोड़ा संख्या है, तो यहाँ पे भी हम फिर से यही रूल अप्लाई कर देंगे। क्या करेंगे दोस्तों, इस संख्या में दो से multiply कर देंगे और इसमें दो से डिवाइड कर देंगे। तो क्या हो जाएगा दोस्तों, इसे जब आप multiply करेंगे तो ये हो जाएगा फाइव हंड्रेड और इसे डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा ट्वेल्व। अब आप आसानी से multiply कर सकते हैं, बारह पच्चीस साठ है ना, तो छः हज़ार इसका आंसर हो गया। क्लियर है। तो देखा दोस्तों आप लोगों ने ये जो ट्रिक है ये कितना सिंपल ट्रिक है। दोस्तों अगर आपको यहाँ पे लग रहा है कि ये जो ट्रिक है ये आपके ज़्यादा काम का नहीं है, तो दोस्तों मैं ये गारंटी लेता हूँ कि जब आप मैथ के प्रैक्टिकल क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे तो ये जो ट्रिक है ये सबसे ज़्यादा काम में आएगा आपको। ठीक है, आप क्वेश्चन को सॉल्व करें और इस ट्रिक को अप्लाई करें। ठीक है, आपको लगेगा कि ये जो ट्रिक है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, यहाँ पे हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में थोड़ा सा टाइम लिया बिकॉज मैंने आपको समझाया, लेकिन जब आप इन क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, जब आप इस तरह के multiply को अपने माइंड में करेंगे, अपने मन में करेंगे, तो आपको मुश्किल से एक से दो सेकंड लगेगा, इससे ज़्यादा नहीं लगने वाला है। दोस्तों ट्रिक अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल पे नया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको इसी तरह के ट्रिकी वीडियो मिलते रहे। Thank you for watching. Vande Mataram.